जब भी पॉलिटिकल शो होती है तो वहां पे asaduddin owaisi को बुलाया जाता है ज्यादातर। Owaisi is the product of sector 16 है नोएडा फिल्म सिटी। ओवैसी जानता है मीडिया को कैसे प्ले करना है, उसको पता है सोशल मीडिया को कैसे प्ले करना है। वो कहता है यहां पे मैंने जय Palestine बोला, वहां पे जाके media breaking news breaking news. जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं the chanakya dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। कहते हैं owaisi jai Palestine, कहते हैं owaisi jai Palestine. अब देखिए तो ये चर्चा का विषय बन गया और कल रात से टेलीविजन पे इसी मामले पे डिबेट चल रही है। कैसे बोल सकता है owaisi jai Palestine? इसकी हिम्मत कैसे हुई संसद में बोलने की जय Palestine? फलाना लॉ के फलाना ढिम के सेक्शन के फलाना आर्टिकल के फुल स्टॉप और कॉमा के बीच में ओवैसी को लोकसभा से निकाल दिया। ये यार ये सब सुनो, ये सब बेकार की बातें हैं। ओवैसी इस मामले में बड़ा स्मार्ट है, उसने जानबूझ के बोला है। क्यों बोला है ये मैं समझा देता हूं, इसके पीछे लॉजिक क्या है ओवैसी का। ठीक है, वो पढ़ा लिखा आदमी है, उसको पता है कि सिस्टम को प्ले कैसे करना है, सिस्टम का फायदा कैसे उठाना है और सिस्टम को चक्कर में कैसे डालना है। This Owaisi knows very well. दोस्तों, एक जमाना था कि ओवैसी के Parliament में दो सांसद होते थे, अब ओवैसी का Parliament में एक सांसद है, टोटल एक, वो ओवैसी खुद। जो ओवैसी की पार्टी है दोस्तों, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, उसका एक ही एमपी है और उस एमपी का नाम है asaduddin owaisi. और पिछले 36 घंटों से ओवैसी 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 ओवैसी, ठीक है जी, इतना ओवैसी ओवैसी हो गया है कि जिनके डबल फिगर्स में मेंबर ऑफ Parliament हैं, नीतीश कुमार जी हो गए, चंद्रबाबू नायडू हो गए, इनके डबल फिगर में हैं, इनको कोई पूछ ही नहीं रहा, ओवैसी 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 ओवैसी। तो ओवैसी ने सारी सुर्खियां, ये जानबूझ के करते हैं ये लोग। मैंने बहुत पहले बोला था तो कई लोगों ने मुझे फीडबैक दिया, मुझे हैदराबाद से भी कॉल आई कि मेजर साहब शायद आपकी समझ में कुछ हेर फेर है, ऐसा नहीं है। जो भाइयों ने हैदराबाद से कॉल करा, मैं आपकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूं, मैं आपका नाम नहीं ले रहा यहां पे, लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि मैं फिर ठीक साबित हुआ। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि देखो, ओवैसी बेसिकली टेलीविजन एंकर है, आपको समझना पड़ेगा, वो कॉन्स्टेंटली पी टू सी मूड में रहता है, वो टेलीविजन एंकर है, वो नेता नहीं है, वो टेलीविजन एंकर है। उसको पता है कि कैमरा कहां पे है, आप समझिए उसका दिमाग, उसको पता है कैमरा कहां पे है, उसको पता है लाइट्स कहां पे है, उसको यह पता है फ्रेम कैसा है, और उसके कान में ईपी लगा हुआ है। पीछे से पीसीआर वाला, प्रोडक्शन कंट्रोल रूम वाला कहता है 5 4 3 2 1 क्यू, और ओवैसी शुरू हो जाता है। वो टेलीविजन एंकर है यार।
ओवैसी को पता है कि पब्लिसिटी कैसे घेरनी है। एक तो ये एंगल है, ठीक है जी, कि पब्लिसिटी कैसे घेरनी है, अपने आप को और बड़ा कैसे करना है। ये जरा सुनिए, छोटी सी क्लिप है, उसने बोला क्या था, फिर मैं आगे ले जाऊंगा आपको।
नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं Asaduddin Owaisi, जिसे लोकसभा का रुकन मुंतखब किया गया है, अल्लाह के नाम से हल्फ उठाता हूँ कि मैं भारत के आइन पर जो क़ानून के बमुजब तय पाया है एतक़ाद रखूँगा, उसका वफ़ादार रहूँगा। मैं भारत के इक़्तिदार आला और सालमियत को बरकरार रखूँगा और जिस ओहदे को मैं संभालने वाला हूँ इसके फ़राइज़ और वफ़ादारी से अंजाम दूँगा। Jai Bhim, Jai Meem, Jai Telangana, Jai Palestine, तकबीर, अल्लाहु अकबर।
भाई देख लिया आपने, सुन लिया। तो ये ओवैसी का बयान था Parliament में। अच्छा, खूब रकस इस तहत के, इस सेक्शन के, इस तहत, इस लॉ के आप कुछ नहीं कर सकते ओवैसी का। ओवैसी का आप कुछ नहीं कर सकते हो, कानून मैंने भी पढ़ा है, आप ओवैसी का कुछ नहीं कर सकते, आप उसको Parliament से नहीं निकाल सकते, पहले ये बात तय है। और ये ओवैसी जानता है कि आप उसको Parliament से नहीं निकाल सकते, इसीलिए ओवैसी ने यह काम करा है। पहली बात पब्लिसिटी के लिए। दूसरी चीज देखो, ओवैसी अपने आप को एक मुस्लिम लीडर की तरह सामने लाना चाहता है, ये इसका मन है और ये कई दशकों से ट्राई कर रहा है और ये फेल हो रहा है, ट्राई कर रहा है और फेल हो रहा है और ट्राई कर रहा है, फेल हो रहा है। ओवैसी को कभी भी भारत के मुसलमानों ने कबूल नहीं करा कि आप पूरे भारत के जितने भी मुसलमान हैं, करोड़ों की तादाद में, आप उनके लीडर हैं, ऐसा मुसलमानों, भारत के मुसलमानों ने नहीं माना और यही चाहता है ओवैसी। इसीलिए आप देखिए उसकी पार्टी का नाम क्या है, ऑल इंडिया मजलिस ए इत्तेहादुल मुस्लिमीन, यानी कि मुसलमानों की पार्टी है, वो खुद कह रहा है उसकी पार्टी का नाम। तो भारत में भी ना थोड़ा सा विरोधाभास रह जाता है कि आ, विश्व हिंदू परिषद कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, बट सिर्फ आपको उदाहरण देने के लिए समझा रहा हूं कि विश्व हिंदू परिषद, ठीक है, कोई भी उसको बोलता है कि ये तो कम्युनल लोग हैं, ठीक है, हिंदू परिषद है तो वो कम्युनल हैं, गंदे लोग। ऑल इंडिया मजलिस उल इत्तेहादुल मुस्लिमीन, ये सेक्युलर है, देखो ये सेक्युलर है, आप समझ गए। ये टिपिकल माइंडसेट है हमारे यहां कई लोगों का, टिपिकल माइंडसेट है। आपने उसमें हिंदू लिख दिया तो आपने ऑटोमेटिकली बोला कि क्योंकि मेजॉरिटी कम्युनिटी है, ठीक है, इसलिए ये दबाने की कोशिश कर रहे हैं। वहां पे इत्तेहादुल मुस्लिमीन इतना लंबा नाम प्रोनाउंस भी ना कर पाए आदमी, तो बोला कि नहीं वो तो सेक्युलर आदमी। अच्छा, ये जो मुस्लिम लीडर बनने का एक कीड़ा है ओवैसी का, इस कीड़े ने कभी अच्छी तरीके से काटा नहीं। प्रॉब्लम यह है कि ये बन नहीं पा रहा और ये चाहता है, इसको पता है कि इस वक्त सारी मुस्लिम दुनिया, चाहे वो मुस्लिम स्ट्रीट भारत की हो, मुस्लिम स्ट्रीट पाकिस्तान की हो, वो मंगोलिया, मैं चाइना फाइना, दुनिया में हर जगह मुस्लिम है ना, हर देश में सारे के सारे टकटकी बांधे एक चीज को देख रहे हैं, Israel और Palestine के जंग को।
और बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है, बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है। लोग खुल के बोलें ना बोलें, लेकिन this is a point of discussion. यहां पे भारत जो कि दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत है, जब से बड़ा लोकतंत्र, सबसे बड़ा डेमोक्रेसी है दुनिया का, वहां पे उधर खड़े होके Palestine की जय, यानी कि he is saying victory be to Palestine is what he is saying. That is what Asaduddin Owaisi is saying. This is a message that he is giving to the larger Muslim ummah कि देखो भारत में इतने करोड़ मुसलमान हैं और मैं लीडर हूं, मैं इनके हक की बात करता हूं, और सिर्फ इनके हक की नहीं, मैं दुनिया भर के मुसलमानों के हक की बात करता हूं। ये Asaduddin Owaisi का मैसेज है। और जो लोग ये कह रहे हैं कि मेजर साहब ये कैसे हो सकता है, ये तो गलत है, और ये देखो यार सुनो, मैं तो ओवैसी को एक चीज के लिए एडमायर करता हूं, वो अपनी आइडियोलॉजी का पक्का है, उसने अपनी आइडियोलॉजी से कॉम्प्रोमाइज नहीं करा है। अब आप अपने गरेबान में झांक के देखिए क्या आपने अपनी आइडियोलॉजी से कॉम्प्रोमाइज करा है कि नहीं करा है। वो ठीक है, वो टीवी एंकर है और अपनी पब्लिसिटी के लिए कर रहा है और मुस्लिम वोट बटोरने के लिए कर रहा है, ये सब ये एक तरफ, लेकिन Parliament में ऐसी बात बोलना, और मैं ये नहीं कह रहा कि क्रिमिनल ऑफेंस है, होना चाहिए नहीं होना चाहिए बात की बात है, लेकिन आज की तारीख में according to the rules and regulation this is not a criminal offence. और ये जानता है और उसने बोला है और इसका डिजायर्ड इफेक्ट होगा भी। और मैं आपको बताता हूं, he is also fighting to remain consequential. आप ये समझिए एक पॉलिटिशियन का दर्द, जब वो सिर्फ अगले चुनाव में अगर ये हार जाता हुआ बाय the way, किसी की गारंटी नहीं है भाई, पॉलिटिक्स है, किसी की भी गारंटी नहीं है, कोई ये नहीं कह सकता कि हंड्रेड परसेंट यही होगा, कुछ भी हो सकता है। अगर ये हार जाता है तो इसकी पार्टी तो गई, इट्स गॉन। हाँ ठीक है, एमएलए के चुनाव में कुछ इसके निकल गए, वरना देखिए Parliament में होने का क्या फायदा है दोस्तों। Parliament में यह होने का फायदा कि कोई एक बंदा है जो दिल्ली की जो Parliament है, जो दिल्ली में Parliament है, भारत की Parliament दिल्ली में जो है, उसमें एक सीट इसके नाम की है, एक कुर्सी तो है उसके नाम की ना, बैठ तो रहा है वहां पे, आवाज तो बुलंद अपनी कर ही रहा है Parliament से खड़े होकर। तो ये बात है यार, ओवैसी अपने पॉलिटिकल रेलेवेंस के लिए भी लड़ रहा है और ये ऐसे बयान अब और देगा, आप देखिएगा हर समय Parliament के सेशन में रहेगा, ये कुछ ना कुछ बोलेगा, ये टाइम निकाल के लाएगा, कितना भी बिजी शेड्यूल हो इसका, Parliament पे आएगा ये, Parliament में कुछ ना कुछ बोलेगा। और जितने भी फंक्शन होते हैं, जितने भी इवेंट्स होते हैं मीडिया के, मीडिया हाउसेज अपने अपने समिट्स करते हैं, मैं नाम नहीं लूंगा किसी विशेष मीडिया आउटलेट का, लेकिन सारे के सारे मीडिया आउटलेट्स अपने कॉन्क्लेव करते हैं, अपने समिट करते हैं, ठीक है जी। और जब भी पॉलिटिकल शो होती है तो वहां पे Asaduddin Owaisi को बुलाया जाता है ज्यादातर, ही इज कॉल्ड.
Owaisi को बुलाया जाता है क्योंकि कम से कम और कोई नहीं तो मीडिया तो समझती है कि मुस्लिम लीडर है ये, चाहे मुसलमान खुद ना समझता हो ओवैसी को अपना लीडर, लेकिन मीडिया समझती है। इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि जिस बंदे के पास सिर्फ एक सीट है Parliament में, सिर्फ एक सीट है, उसके मुंह के आगे पूरी मीडिया माइक देके रहती है कि ओवैसी साहब कुछ ना कुछ अभी बोलेंगे, चलो ओवैसी की बाइट, ओवैसी की बाइट। और जिनके पास दर्जन से ऊपर लीडर हैं, दर्जन से ऊपर मेंबर ऑफ Parliament है, राइट, नीतीश बाबू, नीतीश बाबू पास कोई नहीं जा रहा, जबकि सरकार के हिस्से हैं वो। He is a very important partner in this NDA alliance. Chandrababu Naidu very very important crucial partner in this NDA alliance, उनके पास तो कोई मीडिया वाला नहीं जा रहा। उनके दर्जन से ऊपर में एमपीज हैं, वो सरकार बना रहे हैं, उनके ऊपर कोई नहीं जा रहा। एक बंदा आता है यहां पे, सब ओवैसी साहब ओवैसी साहब आगे पीछे क्यों घूम रहे हैं? ये ओवैसी जो बनाया है ना, ये ओवैसी, asaduddin owaisi, ये बेसिकली हिंदी मीडिया ने बनाया है। मैं आपको बताता हूं, नोएडा में फिल्म सिटी है, ये फिल्म सिटी की उपज है ये, हिंदी और English media. Asaduddin Owaisi is the product of sector 16 है नोएडा फिल्म सिटी। इन्होंने इसको इतना ज्यादा इतना ज्यादा प्रोजेक्शन दे दिया कि now he is become a household name. आप, मैं आपको पांच ऐसे मेंबर ऑफ Parliament के नाम बता दूं, आपने उनके नाम नहीं सुने होंगे। मैं आपको ऐसी पार्टीज बता दूं जिसके दो या तीन मेंबर ऑफ Parliament होंगे, पांच मेंबर ऑफ Parliament होंगे, आपको उनके हेड का नाम नहीं पता, नहीं पता आपको नाम, लेकिन आपको ओवैसी का नाम पता है। क्यों? क्यों बच्चा बच्चा आज भारत में ओवैसी को जानता है, चाहे उसको वोट कोई ना दे, उसको लोग जानते हैं। क्यों? मैं यही कह रहा हूं दोस्तों, आप समझिए गेम। ओवैसी जानता है मीडिया को कैसे प्ले करना है, उसको पता है सोशल मीडिया को कैसे प्ले करना है, और यही जानकारी जो उसके पास है, ओवैसी का सबसे, ओवैसी का राजनीतिक हथियार नहीं है ओवैसी के सामने। ओवैसी उत्तर प्रदेश के मुसलमानों को कन्विंस नहीं कर सकता कि आप वोट दो मेरे कैंडिडेट को, जबकि यूपी में कई ऐसी मुस्लिम बहुल कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं, नहीं उनको कन्विंस कर सकता। तो ये जो लोग बात कहते हैं ना कि एक, एक ग्रेटर एजेंडा है जिसमें सारे मुसलमान एक बंदे को वोट नहीं है, ओवैसी खड़ा कर ले, दोबारा हार जाएगा। Nobody will vote for him in UP. Madhya Pradesh में मुसलमान नहीं है, राजस्थान में मुसलमान नहीं है, गुजरात में मुसलमान नहीं है, मुसलमान तो यहां पे इंडिया में हर एक स्टेट में है और अच्छी मात्रा में, अच्छी तादाद में है। क्यों नहीं जीतता ओवैसी? ओवैसी इस, ओवैसी सिर्फ टीवी पर जीतता है, ठीक है, ओवैसी सिर्फ टीवी पे जीतता है, वो टीवी का स्टार है, वो पॉलिटिकल स्टार नहीं है। लेकिन एक बड़ी ये इंपॉर्टेंट बात है कि ओवैसी को पता है कि वो टीवी का स्टार है, इसलिए वो टीवी का भरपूर उसको पता है कि मैं जय Palestine बोलूंगा, सामने मेरे कैमरा लगा है, ये मेरा फ्रेम कटा है, ठीक है, ये माइक है, माइक का फीड डायरेक्टली ऑडियो फीड जा रहा है कैमरा के अंदर, और उसको पता है लाइव बीम करेगा। He knows everything यार, वो एक्सपर्ट है आदमी इस चीज में। वो कहता है यहां पे मैंने जय Palestine बोला, वहां पे जाके media breaking news breaking news.
सुर्खियों की जीनत बने हुए हैं ओवैसी साहब। तो ये उसका गेम है दोस्तों। और जैसा मैंने बताया कि लार्जर कॉन्टेक्स्ट क्या है ओवैसी का, लार्जर कॉन्टेक्स्ट सिर्फ यही है कि भाई कुछ नहीं करना, सिर्फ एक चीज समझनी है, सिर्फ एक चीज, पूरे मुसलमानों को गैल्वनाइज करने का एक मुद्दा क्या है। इसने कोशिश कर दी राम मंदिर को लेकर गैल्वनाइज करने की, नहीं हुए। इसने एनआरसी, सी डबल ए, सारी के सारे इसने घोड़े खोल दिए, कुछ नहीं हुआ, एक ही सीट जीता है इस चुनाव में, इसने पूरी कोशिश कर ली, राइट। अब यह चाह रहा है कि कोई ऐसा मुद्दा मिल जाए कि अगले चुनाव जो हो दो हज़ार उनतीस में, इसमें मुंह की ना खानी पड़े, पता लगा एक है वो भी चली गई। क्योंकि भाई मीडिया आपको पब्लिसिटी दे सकता है, मीडिया आपको चुनाव नहीं जितवा सकता है ना। मीडिया वाले जाके थोड़ा ना आपके नाम पे वोट दे देंगे, तो वो तो होना नहीं वाला। इसलिए जो ओवैसी है ये सारे बयान अब और देगा। और आखिरी बात, ये आपको बात अप्रिशिएट करनी पड़ेगी, कम से कम अपने नैरेटिव को लेकर, अपनी बात को लेकर। ओवैसी कॉन्स्टिट्यूशन का फायदा ले, सेक्युलरिज्म का फायदा ले, लेकिन ओवैसी बेसिकली एक मुस्लिम लीडर है। ओवैसी की party is a party for Muslims, उसका नाम ही मुस्लिमीन है, जाहिर सी बात है, राइट। तो इसमें कोई ऐसी गलत बात नहीं है, it is all under the constitution and जायज़ है, कोई इसको नाजायज़ नहीं कह रहा, बिल्कुल जायज़ चीज़ है। उसकी पार्टी मुस्लिम्स के लिए है, वो कहता है मुस्लिम्स के लिए है, और वो मुस्लिम, ग्रेटर मुस्लिम मुद्दे उठाने की कोशिश कर रहा है। ये उसका टोटल जो है ओवैसी ने करने की कोशिश करी। और आइडियोलॉजिकली मैं एक बात कहता हूं, he has not compromise ideologically. वो कहता है कि वो मुस्लिम लीडर है और वो बात भी वैसी करता है, एंड ठीक है, इसमें कोई ज़्यादा ये, ये, इसमें कोई बहस का मुद्दा नहीं है ये दोस्तों। दोस्तों एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपको बताता हूं। Maadhavi Latha जी का तो आपने नाम सुना ही है। Maadhavi Latha जी खड़ी हुई ऑपोजिट ओवैसी, ओवैसी जीत गया, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन Maadhavi Latha जी को भी करीब सवा तीन लाख वोट मिले। वो Maadhavi Latha जी जिनको आज से छह महीने पहले, आठ महीने पहले कोई जानता नहीं था, हमने तो नाम भी नहीं सुना था। आप समझ रहे हैं ये कितनी बड़ी बात है। ये एक्चुअल में ओवैसी की हार है कि Maadhavi Latha जी जिनको कोई जानता नहीं था, मैं नहीं जानता था, अचानक वो आई और ओवैसी के गढ़ में घुस के, उसके गढ़ में घुस के ये सवा तीन लाख वोट ले गई। क्या आपको लगता है ओवैसी डरा नहीं होगा कि इस बार सवा तीन लाख ले गए, अगली बार छह लाख ले जाएंगे, हरा देंगे? तो क्या करता है इसमें यार, फिर आदमी जो है अपना अपना नैरेटिव सेट करता है। ओवैसी अपना नैरेटिव सेट कर रहा है, पर नैरेटिव का है पक्का खिलाड़ी वो, ये बात माननी पड़ेगी। चलिए दोस्तों अब कुछ क्वेश्चन एंड आंसर्स लेते हैं। यहां पे पहला सवाल है डॉक्टर हर्षल मेहता का। ये कहते हैं कि भारत की जो बढ़ते हुए ताल्लुकात हैं तिब्बत और ताइवान से, वो चाइना को परेशान कर रहे हैं। बिल्कुल परेशान कर रहे हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। कोई ऐसी कॉन्सिक्वेंसेस अलोंग द एलएसी होगी? मुझे नहीं लगता कि फिलहाल चाइना कोई काइनेटिक एक्शन चाहेगा। I don't think China is prepared for a kinetic action. Galwan की जो सूजन है वो अभी तक चाइना की कम नहीं हुई है। China is still licking its wounds. Is it the right time for us to create a strategic bloc with ASEAN and Taiwan together, together countries to expose China's? यार ये इतना आसान नहीं है।
ये इतना आसान नहीं है। मैं आपको फैक्ट बता दूं, कभी आप और हम मिलेंगे हर्षिल तो मैं आपसे फिर बात अलग से करूंगा इस मामले में। दिस इज स्लाइटली कॉम्प्लिकेटेड यार, ये बड़ी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है। ये जो आप कह रहे हैं ना कि आसियान का bloc along with Taiwan, China के, इट्स वेरी डिफिकल्ट। बनना चाहिए, मैं इसमें मना नहीं कर रहा कि नहीं बनना चाहिए, बनना चाहिए, लेकिन इट्स वेरी डिफिकल्ट। करण सप्रे ये कहते हैं कि I been watching your videos for a long time. ये कह रहे हैं कि इंडियन आर्मी अमेरिकन स्ट्राइकर क्यों खरीदना चाहती है जब उसके पास मेड इन इंडिया ऑल्टरनेटिव्स हैं, टाटा कर्स्टल और महिंद्रा की eight by eight armoured carrier. ये क्या आत्मनिर्भर भारत के स्लोगन के खिलाफ नहीं है? नहीं है। करण, मैंने आ, भाई मैंने कई बार इस चीज को बताया, एक बार नहीं दो तीन बार मैंने बताया है यही चीज। ये कई लोगों ने सवाल पूछा जो आप पूछ रहे हैं कि भाई भारत क्यों ले रहा है स्ट्राइकर जबकि कर्स्टल है टाटा का और महिंद्रा एंड महिंद्रा का एट बाई एट है। जब हमारे देश में ऐसी टेक्नोलॉजी प्रेजेंट है तो हम विदेश की चीजें क्यों ले रहे हैं? पहली चीज मैं आपको बताऊं, अमेरिका ने ऑफर करा है, भारत ने यह नहीं बोला कि हम ले रहे हैं। पहली बात यह है। एक और बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो स्ट्राइकर है ना, वो it's a different platform altogether, वो एक ऑफेंसिव प्लेटफॉर्म है। ये एपीसीज हैं, देखिए ये बख्तरबंद गाड़ियां हैं, ये बख्तरबंद गाड़ियां हैं, जैसे टाटा का कर्स्टल जो है या फिर एट बाई एट महिंद्रा है, ये बख्तरबंद गाड़ियां हैं। आप इनमें, इसमें आर्मर लगा हुआ है, जाहिर सी बात है, इसमें छोटी मोटी गन्स हैं for local protection and all that, और these are used to transport troops from one place to the other. It could be point A, point B, it could be from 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 a certain place to the objective where the enemy defences are, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन इसको कंपेयर करना, स्ट्राइकर, स्ट्राइकर का रोल अलग है। स्ट्राइकर बीएमपी टाइप का है वो, मतलब बीएमपी मैं आपको इसलिए समझा रहा हूं क्योंकि BMP also has a gun. Stryker की जो, स्ट्राइकर जो कॉम्बैट व्हीकल्स हैं उसके अंदर one, one zero five M M की गन है। टाटा कर्स्टल में तो मैंने गन नहीं देखी, मेन कैनन नहीं है उसमें। तो Stryker also functions, I am just giving you a very very loose example, though that is not the correct, जो मैं आपको एनालॉजी बता रहा हूं करेक्ट नहीं है, लेकिन सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूं कि the Stryker also works as a tank, it also works as a tank and it is an APC but also works as a tank because it has a gun, a 105 mm gun. It can carry mortars, right, to shoot between 5 to 8 kilometers. Mobile, उसके ऊपर से उसकी छत खोली, अंदर से टकाटक मोटर फायर हो रही है। So Stryker is a different platform. ये पता नहीं किसने बोल दिया, आर्टिकल भी छपा दिए कि आप ऐसा स्ट्राइकर क्यों ले रहे हैं, जब ये एक्चुअली क्या है कि वेपन्स कंपनीज होती हैं वो अपने अपने आर्टिकल छपवाती रहती हैं पैसे देके, कभी किसी मैगजीन में कभी किसी मैगजीन में, ठीक है, कि ये स्ट्राइकर टोटली डिफरेंट यार, स्ट्राइकर डिफरेंट, दिस इज डिफरेंट, ये अलग है। हाँ, इनमें कॉमनैलिटीज हैं, इसके अंदर भी ट्रूप्स जाते हैं, उसके अंदर भी ट्रूप्स जाते हैं, राइट। और मैं ये नहीं कह रहा कि टाटा का प्लेटफॉर्म खराब है, महिंद्रा का खराब है, बिल्कुल भी नहीं। I am sure there are world class platforms, इसमें कोई डाउट नहीं है यार। टाटा कोई हल्की चीज नहीं बनाएगा, महिंद्रा कोई हल्की चीज नहीं बताएगा, लेकिन Stryker is also an offensive platform.
With the striker you can attack, not with these platforms. With the striker you can attack. आप हमला कर सकते हैं दुश्मन पर। प्रणव रमन, मेरा सवाल है कि हम लोग क्यों एक लग्जरी आर्मर्ड कार अपने पीएम के लिए नहीं बना सकते? हमारे पीएम लैंड रोवर में ट्रैवल करते हैं which is owned by Tatas, it is still manufactured outside India, please share reviews. नहीं, इसमें कुछ नहीं है। देखिए, बात ये होती है कि armoured luxury car, armoured luxury car का एक सेगमेंट होता है हर जगह। इंडिया में वो सेगमेंट नहीं है आर्मर्ड लग्जरी कार का। और आप किसी सिर्फ एक व्यक्ति के लिए, प्रधानमंत्री के लिए, आपने बोला चलो राष्ट्रपति के लिए बना दिया, प्रधानमंत्री के लिए बना दिया, उपराष्ट्रपति के लिए बना दिया, लेकिन दो तीन कारें तो नहीं बनाएंगे ना आप। There has to be a certain volume. मुझे नहीं लगता। हाँ, आप कोई और कार लेके आर्मर उसको कर सकते हैं, लेकिन फिर आपको वो पावरफुल इंजन चाहिए। You require that level of an engine which can carry. आपने किसी गाड़ी के ऊपर डाल दिया तीन हजार किलो का आर्मर इक्विपमेंट, और प्रधानमंत्री की गाड़ी में ये रडार फडार पता नहीं क्या, वो दुनिया भर का वो जैमर वैमर पता नहीं क्या नहीं क्या लगा रहता है उसके अंदर। I don't know, I have never been inside the prime minister's vehicle, but I am sure that there is enough software and hardware inside the prime minister's vehicle to make it very heavy. आपको उस किस्म का एक्सेलरेशन चाहिए फिर, ठीक है ना, उसमें दस और चीजें, एसपीजी के दस इनपुट होंगे, तो मुझे नहीं लगता कि ये ज्यादा रिलेवेंट चीज है। हमारे पास वो स्केल नहीं है अभी। और ठीक है यार, वी डोंट रिक्वायर इट, हर चीज में स्केल नहीं होता है, दैट्स ऑल राइट। सैम पूछते हैं कि जय हिंद सर, जय हिंद सैम, ये कह रहे हैं कि पुतिन ने नॉर्थ कोरिया विजिट करा, चाइना और रूस की क्लोजनेस, नॉर्थ कोरिया, ईरान, क्या आपको नहीं लगता कि ये चारों यहां पे स्ट्रांग बन जाएंगे एशिया में? इससे भारत और रशिया का रिलेशन कैसा होगा? और Russia and Iran must be observing India's close ties with US and Israel. नहीं यार, देखिए ये सब होता रहता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। हमारी टाइज इंपैक्ट नहीं हो रही। इनफैक्ट अगले महीने मोदी जी जा रहे हैं पुतिन से मिलने, जुलाई में prime minister Modi is travelling to Russia. तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। पसंद आए तो उस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।